नमस्कार बच्चों, आप सभी का ग्यारहवीं कक्षा के व्यावसायिक अध्ययन की ऑनलाइन कक्षा में स्वागत है। आज मैं आपको तृतीय पाठ निजी, सार्वजनिक और भूमंडलीय उपक्रम के अंतर्गत भूमंडलीय उपक्रम क्या होते हैं और संयुक्त उपक्रम किसे कहते हैं, साथ में संयुक्त निजी भागीदारी को भी हम विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। चलिए आइए इसे जानते हैं। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। निजी, सार्वजनिक और भूमंडलीय उपक्रम के अंतर्गत भूमंडलीय उपक्रम क्या होते हैं। बेटा, भूमंडलीय उपक्रमों को हम बहुराष्ट्रीय कंपनियों के नाम से भी जानते हैं। यह कंपनी देश विदेशों में व्यापार करती है। आइए इसके बारे में हम विस्तार से जानें। एक व्यवसाय को जब विशाल पैमाने की आवश्यकता होती है तो हम हमारी कल्पना में बहुराष्ट्रीय कंपनियों का विचार सामने आता है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कार्यरत कंपनियां जिनका रजिस्ट्रेशन जिस देश में होता है उसी देश में इसका मुख्य कार्यालय भी होता है, जिसे हम गृह देश के नाम से जानते हैं। परंतु यह कंपनियां वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन और विक्रय अनेक देशों में करती है। इन देशों को हम मेजबान देशों के नाम से जानते हैं। यह बहुत ही विशालकाय निगम है और औद्योगिक संगठन के रूप में संगठित है ये, जिनमें विशाल मात्रा में पूंजी लगी होती है। इन कंपनियों को एमएनसी और वैश्विक निगम, भूमंडलीय उपक्रम, बहुराष्ट्रीय निगम के नाम से भी जाना जाता है। इनकी विशाल आकार, उत्पाद की बड़ी संख्या, उन्नत तकनीक, विपणन की उन्नत रणनीतियाँ, यह सब इसकी विशेषताएं होती हैं। यह अपनी औद्योगिक एवं विपणन क्रियाएं शाखाओं के तंत्र के माध्यम से करती हैं। यह शाखाएं एमओएफए यानी बहुस्वामित्व विदेशी संबंध कही जाती हैं। भारतीय reserve bank, Ranbaxy, Infosys, Tata Motors, ये सब हिंदुस्तान की बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं। इसी प्रकार विदेशों की Pepsi, Fiat, Sony, Samsung, Hindustan Unilever Limited, ये सब विदेशी बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं। आइए इसके अर्थ को जानने के लिए इसकी विशेषताओं पर प्रकाश डालते हैं। सबसे पहली विशेषता है विशाल पूंजीगत संसाधन। इन कंपनियों के पास भारी मात्रा में पूंजी होती है और विभिन्न स्रोतों से वित्त जुटाने में सक्षम है। इनके द्वारा अंश ऋण पत्र और बॉन्ड के माध्यम से जन पूंजी एकत्र की जाती है। ये वित्तीय संस्थाओं और अंतर्राष्ट्रीय बैंकों से ऋण भी ले सकते हैं। पूंजी बाजार में इनकी साख होती है। यह कंपनियां पूंजी के दृष्टिकोण से पूर्ण सुरक्षित होती हैं। दूसरी विशेषता है विदेशी सहयोग। बहुराष्ट्रीय कंपनियां किसी देश में नई नई तकनीक, नए ब्रांड, डिज़ाइन, उन्नत उत्पादन के दृष्टिकोण से प्रवेश करती हैं। यह कंपनियां मेज़बान देश के प्राकृतिक संसाधनों का पूरा लाभ उठाती हैं और देश में रोजगार, विपणन सुविधाएं, तकनीक, उन्नत जीवन शैली को विकसित करती हैं। एक देश बहुराष्ट्रीय कंपनियों के विदेशी सहयोग से नव प्रवर्तन को अपनाने में सक्षम होता है।
इनके माध्यम से एक देश पेटेंट विदेशी संसाधन, विदेशी विनिमय का लाभ उठा सकता है। तीसरा है उन्नत तकनीकें। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अनेक देशों को अपने माध्यम से उत्पादन की श्रेष्ठ तकनीक उपलब्ध करवाती हैं। इनका उत्पाद अंतर्राष्ट्रीय मापदंड और गुणवत्ता के अनुसार होता है। इनके द्वारा मेज़बान देश के संसाधनों का कुशलतम प्रयोग संभव होता है। कंप्यूटर का जो विश्व स्तर पर आगमन है, ये बहुराष्ट्रीय कंपनी की उन्नत तकनीकों का ही परिणाम है। अगला है उत्पादन में नवीनता। यह कंपनियाँ अपने उच्च आधुनिक अनुसंधान विकास विभाग के माध्यम से नए-नए उत्पादों और उनकी किस्मों व गुणवत्ता पर विशेष ध्यान रखती हैं। उच्च गुणवत्ता वाली वस्तुओं का निर्माण करती हैं। इस प्रकार उत्पादन में नवीनता लाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतियोगिता का सामना करती हैं। विपणन रणनीतियाँ। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ शोध विकास, विज्ञापन, भंडारण, यातायात व अनेक विपणन सेवाओं का व्यवसाय करने वाले देशों को उपलब्ध करवाती है। उनके पास नवीनतम सूचना प्रणाली और विज्ञापन और बिक्री संवर्धन की तकनीक और प्रसिद्ध ब्रांड होते हैं, जिनके द्वारा बाजार में आक्रमणकारी विपणन रणनीतियाँ बनाई जाती हैं और अपना प्रभुत्व कायम किया जाता है। बाजार क्षेत्र का विकास। यह कंपनियाँ कई देशों में अपनी शाखाओं के माध्यम से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यापार करती हैं। इन कंपनियों का अंतर्राष्ट्रीय ब्रांड होते हैं। उच्च गुणवत्ता वाले अनेक उत्पाद देशों की प्रतियोगिता में उतरते हैं, जिसमें बाजार क्षेत्र का विकास होता है। केंद्रीकृत नियंत्रण। बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ अपने मुख्य कार्यालय यानी गृह देश के माध्यम से अन्य देशों में स्थित शाखाओं को में निर्धारित फॉर्मों और नीतियों के अनुसार प्रबंध, संचालन और नियंत्रण करती है, जिसके कारण दैनिक कार्यों में किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं होता। बच्चों, अब हम भली भांति परिचित हो चुके हैं कि व्यवसायिक संगठन के तीन स्वरूप हो सकते हैं, निजी, सार्वजनिक और भूमंडलीय यानी वैश्विक उपक्रम। चलिए अब हम संयुक्त उपक्रम के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। जब दो व्यावसायिक इकाइयाँ सामान्य उद्देश्य और पारस्परिक लाभ के लिए इकट्ठा हो जाएं तो उसे संयुक्त उपक्रम कहा जाता है। इसे निजी व्यक्ति या सरकार मिलकर भी स्थापित कर सकते हैं, जो मिश्रित क्षेत्र या संयुक्त क्षेत्र भी कहलाती हैं। इनमें संचालन, प्रबंध, नियंत्रण या तो दोनों के द्वारा संयुक्त रूप से किया जा सकता है, एक कंपनी के प्रतिनिधित्व द्वारा किया जा सकता है। यह एक तरह की निजी और सार्वजनिक क्षेत्र की साझेदारी, साझेदारी कहलाती है। इससे संयुक्त साहस के नाम से भी जाना जाता है। यदि इसे अंतर्राष्ट्रीय व्यवसाय के संदर्भ में देखा जाए तो घरेलू और विदेशी उद्यम संयुक्त रूप से व्यवसाय की प्रबंध व्यवस्था व स्वामित्व के हिस्सेदार होते हैं। आयातक देश के साथ भी संयुक्त उपक्रम स्थापित हो सकते हैं। संसाधनों व विशेषज्ञों का जोखिम का इस आधार पर पारस्परिक बंटवारा भी संभव होता है। चलिए अब इसके स्थापित करने के कारणों पर प्रकाश डालते हैं।
यह उपक्रम व्यवसाय के विस्तार में, नई वस्तुओं के निर्माण में, नए बाजार बनाने में और वितरण प्रणाली का पूर्ण प्रयोग करने, तकनीक लाने और वित्तीय साधन को बढ़ाने में योगदान देते हैं। संयुक्त उपक्रम कितने प्रकार के हो सकते हैं, इनके बारे में जानते हैं। इन्हें हम दो प्रकार में बांट सकते हैं, संविदात्मक संयुक्त उपक्रम और समता आधारित संयुक्त उपक्रम। चलिए संविदात्मक संयुक्त उपक्रम के बारे में जानते हैं। संयुक्त स्वामित्व में किसी नई इकाई का निर्माण नहीं किया जाता, केवल मात्र दो इकाइयों द्वारा साथ-साथ कार्य करने का एक समझौता कर लिया जाता है। अर्थात इनके स्वामित्व को नहीं बांटा जाता, केवल उपक्रम में नियंत्रण के कुछ तत्वों का उपयोग किया जाता है। फ्रेंचाइज संबंध इसका सर्वोत्तम उदाहरण है। चलिए इसके तत्वों पर प्रकाश डालते हैं। सामान्य व्यावसायिक उद्देश्य की पूर्ति हेतु दो से अधिक पक्ष का आपसी संबंध का होना। दूसरा है, प्रत्येक इकाई अपनी विशिष्टता को एक दूसरे से बांटते हैं। तीसरा है, दोनों पक्षों द्वारा उपक्रम पर कुछ-कुछ नियंत्रण किया जाता है। और चौथा है, एक ही तरह का दीर्घकालीन संबंध होता है। चलिए अब हम समता आधारित संयुक्त उपक्रम के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। एक आपसी समझौते के अनुसार जब दो या दो से अधिक पक्ष एक नई इकाई या अलग इकाई का संयुक्त स्वामित्व में निर्माण करते हैं और नियंत्रण करते हैं, चाहे कंपनी के रूप में हो, चाहे साझेदारी, ट्रस्ट इत्यादि के रूप में हो, उसे हम समता आधारित संयुक्त उपक्रम कहते हैं। आइए इसके तत्व देखें। नई इकाई का निर्माण या वर्तमान इकाई में किसी अन्य इकाई द्वारा स्वामित्व ग्रहण करने का यह समझौता होता है। सभी पक्षों का यह मिला-जुला स्वामित्व होता है। मिला-जुला प्रबंध व्यवस्था इसमें की जाती है। पूंजी निवेश और वित्तीय व्यवस्थाएं भी मिली-जुली होती हैं। समझौते के अनुसार लाभ और हानि भी मिले-जुले दोनों उपक्रमों को प्राप्त होते हैं। दोनों पक्ष जो इस समझौते में शामिल होते हैं, व्यवसायिक इकाई संबंधी शर्तों को भी अपने हस्ताक्षर द्वारा प्रमाणित करते हैं व मिलजुल कर इसका संचालन और नियंत्रण करते हैं। चलिए संयुक्त उपक्रम के लाभों पर नजर डालते हैं। संयुक्त उपक्रम में दोनों पक्ष लाभान्वित होते हैं, जिसमें एक ओर नवीन विचारों, योग्यता का आदान प्रदान होता है, तो दूसरी ओर दोनों उपक्रम मिलकर इसमें कार्य संचालन करते हैं। संसाधन एवं क्षमता में वृद्धि। दो उपक्रम आपस में मिलकर व्यवसाय करने से दोनों के संसाधनों और क्षमता में वृद्धि होती है, दोनों के व्यवसाय के क्षेत्र का विकास होता है, नए संयुक्त वित्तीय संसाधन, मानवीय साधन उपलब्ध होते हैं और बाजार अवसरों का लाभ मिलता है। दूसरा है नए बाजार एवं वितरण तंत्र का लाभ। जब एक देश के घरेलू कंपनी दूसरे देश की कंपनी के साथ संयुक्त उपक्रम से जुड़ती है तो दोनों को एक दूसरे के बड़े बाजार उपलब्ध होते हैं।
नई तकनीक का लाभ। संयुक्त उपक्रम से घरेलू और विदेशी दोनों कंपनियों को आधुनिक तकनीकों की जानकारी प्राप्त होती है। उत्पादन की उन्नत तकनीक से श्रेष्ठ गुणवत्ता वाली वस्तुओं का उत्पादन संभव होता है। तकनीक विकास भी किया जा सकता है। ऊर्जा और निवेश की बचत होती है, कुशलता में वृद्धि होती है और लागतें कम आती हैं। नवीनता। संयुक्त उपक्रम नई नई एवं रचनात्मक वस्तुएँ लाता है। नए विचार और नई तकनीक वाली वस्तुएँ बाजार में उतरती हैं। उत्पादन लागत में कमी। विदेशी कंपनी द्वारा भारत की कंपनी में संयुक्त उपक्रम के माध्यम से निवेश किया जाता है तो उत्पादन भी कम लागत पर उत्पन्न होता है। संयुक्त उपक्रम के माध्यम से जो निवेश है वो उत्पादन की लागत को कम करता है, अर्थात बड़े पैमाने पर व्यवसाय के लाभ प्राप्त होते हैं, उत्पादन बचतें प्राप्त होती हैं, उत्पादन लागतें कम होती हैं, गुणवत्ता वाली वस्तुएँ आती हैं, सस्ता श्रम उपलब्ध होता है, योग्य मानवीय संसाधन भी उपलब्ध होते हैं। एक स्थापित ब्रांड का नाम। संयुक्त उपक्रम से दोनों मिली कंपनियों को एक दूसरे के ब्रांड का भी लाभ प्राप्त होता है। इस तरह से वो एक दूसरे की ख्याति का भी लाभ उठा सकते हैं। धन और समय को ब्रांड निर्माण में अब गंवाना नहीं पड़ता। ब्रांड के कारण विस्तृत बाजार बना बनाया मिल जाता है। चलिए अब हम पीपीपी यानी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, जिसे हम सार्वजनिक निजी भागीदारी कहते हैं, उसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं। पीपीपी में यानी सार्वजनिक निजी भागीदारी में सरकार, मंत्रालय, विभाग, निगम या अन्य उपक्रम, निजी क्षेत्र, तकनीक व वित्तीय विशेषता वाले अनेक देश, विदेश, निवेशक सभी शामिल होते हैं। यह सार्वजनिक व निजी क्षेत्र की भागीदारी है। यह सुनिश्चित करता है कि सामाजिक उत्तरदायित्व का निर्वाह हो रहा है या नहीं, क्षेत्र सुधार और सार्वजनिक निवेश उचित रूप से हुआ है या नहीं। इसकी विशेषताएँ देखिए। यह जन सुविधा उपलब्धता हेतु निजी क्षेत्र से भागीदारी व समझौता होता है। यह सार्वजनिक क्षेत्र द्वारा वित्तीय संसाधन उपलब्ध करवाना है और स्वामित्व करना है। यह निजी क्षेत्र की विशेषता, कार्य प्रबंधन, प्रभावी तकनीकें, नवप्रवर्तन का लाभ उठाना है। यह निर्माण जोखिम का विभाजन भी है। ये कहाँ उपयुक्त हो सकता है? जहाँ पूंजी छोटी परियोजनाओं में सरकार और निजी भागीदारी हो, वहाँ ये अधिक उपयुक्त होता है। जहाँ सार्वजनिक स्वामित्व व प्रबंध वाली पूंजी परियोजनाओं में निजी भागीदारी की भी आवश्यकता हो, ये वहाँ पर भी उपयुक्त होता है। इसके गुण अगर देखें तो यह जोखिम का हस्तांतरण करता है। यह परियोजनाएँ कार्यों के पूरा होने की संभावना को दिखाता है। उदाहरण के लिए कुंडली मार्ग जो सरकार ने सड़क की व्यवस्था में बनाया है, वो निजी कंपनी के सहयोग से बनाया है। इसके दोष क्या हो सकते हैं? यह पक्षों के मध्य पर्यावरण को लेकर मतभेद उत्पन्न कर सकता है। निजी क्षेत्र आसानी से सार्वजनिक क्षेत्र के साथ वित्त लगाने के प्रति आकर्षित नहीं होते। चलिए अब हम सार्वजनिक उपक्रम और निजी उपक्रम के अंतर को जानने का प्रयास करते हैं। यदि उपक्रम के स्वामित्व के आधार पर देखा जाए तो सार्वजनिक उपक्रम पूर्ण और अधिकांश सरकार स्वामित्व वाले उपक्रम होते हैं, जबकि निजी उपक्रम पूर्ण रूप से निजी व्यक्तियों के उपक्रम होते हैं। अगर प्रकार के आधार पर अंतर किया जाए तो सार्वजनिक उपक्रम विभागीय, निगम, सरकारी कंपनियों के रूप में होते हैं, जबकि निजी उपक्रम एकल स्वामित्व, साझेदारी, संयुक्त हिंदू पारिवारिक व्यवसाय, सहकारी समिति के रूप में हो सकते हैं। अगर पूंजी निवेश को आधार बनाया जाए तो सार्वजनिक उपक्रम में सरकार द्वारा अधिकांश पूंजी निवेश किया जाता है, जबकि निजी उपक्रमों में निजी व्यक्तियों के द्वारा पूंजी एकत्र की जाती है और निवेश की जाती है। प्रबंध व्यवस्था। सार्वजनिक उपक्रमों की प्रबंध व्यवस्था सरकारी कर्मचारी द्वारा मनोनीत कर्मचारी होते हैं, जो सरकार द्वारा नियुक्त होते हैं, उनके द्वारा की जाती है। निजी उपक्रम में अंशधारी अपने प्रतिनिधित्व चुनते हैं, उन प्रतिनिधियों के बारे वो व्यवसाय का संचालन करते हैं, अतः ये निजी व्यक्ति होते हैं। अगर नियम व्यवस्था के आधार पर अंतर किया जाए तो सार्वजनिक उपक्रम में सरकारी नियम लागू होते हैं, जबकि निजी उपक्रम में निजी नियम लागू होते हैं। हस्तक्षेप का दृष्टिकोण रखा जाए तो सार्वजनिक उपक्रम राजनीतिक हस्तक्षेप बना रहता है, जबकि निजी उपक्रमों में ऐसा हस्तक्षेप कम पाया जाता है। क्षेत्र के आधार पर यदि अंतर किया जाए तो सार्वजनिक क्षेत्र जोखिमपूर्ण क्षेत्र होता है, क्योंकि इसमें सरकार द्वारा अधिक मात्रा में और बड़ी-बड़ी परियोजनाओं में पूंजी निवेश की होती है, जबकि निजी उपक्रम लाभ व विकास संभावना वाले क्षेत्रों में ही पैसा लगाता है। सफलता का मापदंड क्या है? सार्वजनिक उपक्रम जो है उच्च उत्पादन करने वाले, कम लागत वाले उपक्रम होते हैं, जबकि निजी उपक्रम लाभ प्राप्त करने वाले उपक्रम कहे जाते हैं। तो इस प्रकार हमने सार्वजनिक उपक्रम और निजी उपक्रम के भेद को जाना। बच्चों, इसी के साथ हमारा निजी, सार्वजनिक और भूमंडलीय उपक्रम समाप्त होता है। आशा है आपने इसे ध्यान से सुना होगा और आपके ये समझ में भी आया होगा। आपका ध्यान देने के लिए और एकाग्रता बनाए रखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।